इन दिनों पुरे देश में बवाल है वहीं नागपुर पे भी इसका विरोध काफी जोरूप है विदा सिटिजन ओफ इंडिया इस संकटना की अधर गद कई संकटना ने एकत दिताकर के इंद सरकार के अडियल रवेय पर भी निशाना साता है सविदान चौक ने आई चीद इस दर्ना प्रदशन भी अलग-अलग तक के के लोगों ने समर्थन देखकर ये कानुन पीछे लेने की मांग की है नाखपुर सेथ संविदान चौक में वीट सिटिजन्स ओफ इंडिया त्वाराच चल रहे सी ए ए एनासी एनपी और के विरोध को अपना समर्थन देने जेन्यू के पुर्व प्राथ्य पक पुर्शुत्म अगरवाल नाखपुर पहुचे उन्होंने जेन्यू के लिए अपनी ड्राइव एक तकी जेन्यू पर लगातार हमले होने के पाउचुत यूपी ऐसी में जेन्यू टॉपर है काम खर्श में अच्छी शिक्षा का हर विध्या तिकादिका है जेन्यू को कोस्ते पाले या बूल जाते हैं के प्रधान मंतरी के मंतरी भी जेन्यू के स्टुड़न्ट रह चुके हैं ऐसे में जेन्यू बंद करने के पचाए हर चिले में जेन्यू की स्तापना होनी देखिए ऐसा है कि JNU अपने इतने बुरे दिनों में भी जबके उस पर लगातार हमला है ऐसे तीर मार सकता है तो आप कल्पना कीजिए कि JNU पर अगर ऐसे हमले ना हो तो महां क्या होगा दूसरी बात ही है यह बात में लगातार कहता रहा हूं कि कुछ लोग कहते हैं सट दाउन JNU तो इसलिए उन बातों में कुछ नहीं रखा साथी नागपूर के आंदुलन को समर्थन देती भी उन्होंने कहा कि यह आंदुलन नोचबान और महिलाव का आंदुलन है नागपूर में हो या देश में और कई जगा पर उनका समर्थन रहेगा सविदान की रक्षा करना हर भार्टिय नागरिक का प्रथम करतावी है वह तो यह भी बोल रहे हैं कि प्रधान मंत्री को मुझे वित्त मंत्री बना जाए क्योंकि नहीं है तो पहले वित्त मंत्री बन जाए उसके बाद जेएंगे अग्याइट इंडियान एक सर्विस का वह काफी कढ़न परिक्षा होती है यह सब करते हैं पर भी पर कैसे लोगों के लिए मेरा नहीं है कि जहां जेक्नी पढ़ाई क्लास में होती है उससे ज्यादे क्लास के बाहर हो जेएंगे लगके लगकिया जब चाय पीते हैं तब भी वह एकेडमिक मेंटर्स डिसकस कर रहे हैं इहां आया ही इस लिए था क प्रोटेश्ट के प्रती है अपना सम्मान अपना प्रणाम व्यक्त करता हूं क्योंकि यह नौजवानों का और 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 जैसा मैंने अभी कहा कि किसी भी समाज को यह तो तब के बनाते हैं तो यह एक तरह से लोक्तंत और हिंदुस्तानी सम्मिधान के रक्षा की लड़ाई है और मैं इसका बहुत स्वागत करता हूं उसका बहुत सम्मान करता हूं इनी बातों के बीच पूरी देश में बवाल मचावा है अब राजी की उप्राशानी नागपु शहर में पी इस कानून के विरोध में सविदान चोक में आंदोलं खड़ावा है वेद सिटिजन्स ओफ इंडिया इस संकटन वारा 11 जन्वरी से 14 जन्वरी तक 4 दिशिया धर्णा प्रदेशन का आईचन क्या गया है पेछले तीन दिनों से अब तक कई संकटन ने इस प्रदेशन में सहयोग दिया है केंदर सरकार द्वारा इन कांडनों को लागू करने की बात होने की बात इसका जमकर विरोध करती भी इन कांडनों को सविदान के विरोध भी होने की बात सामदी रखी है हमारी demonstrant जो है वो जायज है ऐसा हमको लगता है क्योंकि जो कानून अंकॉंस्टीटूशनल है अंकॉंस्टीटूशनल कानून के फिवर में जाना ये वकीलों के मतलब नहीं नहीं है हम नहीं चाहते कि मल्टीप्ली सीटी ओफ लिटिकेशन हो हम नहीं चाहते कि देश में विरोधाबास रहे एक कम्यूनिटी और दुसरे कम्यूनिटी के बीच में एक नागरिक और दुसरे नागरिक के बीच में इसलिए हम यह चाहते कि जो देश की गंगा जमनी तहजीव है जी देश में लोगों ने एक साथ में रहे के इस देश के हर तेवार को मनाया है हम चाहते हैं कि वो कानून के अंतरगत ऐसा कोई काम नहों जिसके वज़े से हम एक जात में जो आज इद और दिवाली जो मनाते है वो इद और दिवाली के कारेक्रम या इद और दिवाली जैसे तेवारों को हम अलग-अलग मनाए या एक दूसरे को शक की प्रदर्शन को अपना समर्थन दिया है साथी सरकार द्वारा लागू क्या जा रहा कानून सविदान का किस तरह विरुद करता है ऐसी पुक्ता जानकारी भी इस वक्त दी गई यह सरकार ने जो कानून पास किया है CAA और NRC लाने की जो बात कर रही थी सरकार तो CAA से लाके उन्होंने देश में एक भरम पैदा किया है और देश का जो सम्विदानी जो मूल्यों का जो ढाचा है जो बेसिक स्ट्रक्चर है जो प्रस्तावना है और जो फंडमेंटर इसका विरोध है और सरकार जो है इससे पहले अलड़ी मैं समझता हूँ कि सिटिजन्शिप का कानून था नया कोई कानून ऐसा लाने की जरुवत नहीं थी जो के देश को डिवाइड करता हो हिंदू मुस्लिम के नाम पर लेकिन देश की जनता इनकी सब चीजों को समझ इन दिनों देश में NPR, NAC और CA के विरोध में बवार खड़ा हुआ है वही सरकार की नीती भी इससे लागू करने के लिए बेकरार है पंजन आंदोलन द्वारा इन नीतियों पर दबाव बनाने के लिए जोड़दार प्रयास भी चल रहे है आनी वाली दिनों बे इन कानू उकुलिकर क्या संभा नायब बनती है या बात देखने बानी रहेगी फिलाल वाद विवादों में घिरा केंदर सरकार का फैसला भी कई सवालों को जल्म देनी वाला है क्यामरा परसंद विरिंदर खुबरागड़े के साथ नितिन शिगावकर की रिपूर्ट